जय हिंद दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे, काफ़ी सारे लोगों का यहाँ पर कमेंट आ रहा था और काफ़ी सारे लोगों का यहाँ पर डाउट भी था होगा कि BA BSc BCom fail student, चाहे वो first year second year third year किसी भी क्लास के हो, ये वीडियो को आपको जो है पूरा देखना है। फेल हो गए हैं, दोबारा से आप पढ़ रहे हैं तो यह वीडियो को आपको पूरा देखना है कि स्कॉलरशिप मिलेगी या नहीं। काफ़ी सारे लोगों का यह कमेंट है और बैक वालों को भी मिलेगी या नहीं, छात्रवृत्ति मिलती है या नहीं, आगे कंप्लीट डिटेल से बात हम करने वाले हैं। काफ़ी सारे यहाँ पर डाउट वगैरह रहते हैं। यहाँ पर जैसे कई सारे स्टूडेंट यहाँ पर सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में फेल हो गए हैं, चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, फेल हो गए हैं या बैक आई है, सप्लीमेंट्री वगैरह आई है, तो स्कॉलरशिप उन्हें मिलेगी या नहीं मिलेगी, इसके बारे में ही आज इस वीडियो पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर ऐसी वीडियो अपलोड करता हूँ। और कोई भी प्रश्न आता है आपके मन में तो कमेंट कर दीजिएगा, उस टॉपिक पर हम जो है अगली वीडियो बनाकर ला लेंगे। जैसे कि यहाँ पर कमेंट वगैरह आ रहे थे इस टॉपिक पर, तो यहाँ पर हमने वीडियो फाइनली बनाकर ला लिया है। तो आपको कमेंट कर देना है और टेलीग्राम इंस्टाग्राम में भी आप फॉलो कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। बाकी आप कमेंट कीजिएगा अगर कोई प्रॉब्लम है तो। चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं स्कॉलर की। तो यहाँ पर जैसे कि यहाँ कोई मान लो सेकेंड ईयर में फेल हो गया है और वो फिर से सेकेंड ईयर कर रहा है, तो उसे जो है स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी, या थर्ड ईयर कर रहा है या फर्स्ट ईयर में फेल हुआ है, आप किसी भी क्लास में हो, first year second year third year किसी भी क्लास पे हो, अगर आप फेल हुए हैं तो आपको स्कॉलरशिप वगैरह नहीं दी जाएगी। क्योंकि यहाँ पर जो है कई कई सारे लोग तो यहाँ पर जो है स्कॉलर की वजह से यहाँ पर पढ़ाई वगैरह करते हैं, कॉलेज पे ज़्यादा लेन देन नहीं होता। मान लो अगर आप कई किसी का मन नहीं लग रहा है, अगर वो फेल हो गया और उसे स्कॉलर मिलेगी, चूँकि कॉलेज में अच्छी खासी स्कॉलर वगैरह मिलती है, तो क्या है उस वजह से वो फेल भी हो जाएगा, दोबारा एडमिशन कराएगा, फिर पैसे मिलेंगे स्कॉलरशिप के, कुछ मेहनत नहीं करेगा फिर भी पैसे उसको मिलते जाएंगे, फेल होते जाएगा। तो इस प्रकार जो है स्कॉलरशिप मिलते जाएगी। इसलिए यहाँ पर जो है शिक्षा विभाग द्वारा यहाँ पर एक ही बार जो है कॉलेज में अगर आप फेल हो जाते हैं तो आपको जो है एक ही क्लास में डबल बार से आपको स्कॉलरशिप वगैरह नहीं मिलती। अगर बैक की बात करें, जैसे कुछ लोगों को बैक आ जाती, मान लो आप फर्स्ट ईयर पे हैं, आपको बैक आ गई है और आपने सेकेंड ईयर में एडमिशन करा लिया है तो आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। अगर सेकेंड ईयर पे बैक आई है, थर्ड ईयर पे गए हैं, तो आपको थर्ड ईयर की जो है थर्ड ईयर का उस पर स्कॉलरशिप मिल जाएगी। लेकिन अगर आपको थर्ड ईयर में बैक आई है तो आप आगे किसी में एडमिशन तो नहीं लेंगे, इसलिए थर्ड ईयर में दोबारा आपको बैक का तो यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलने वाली है। तो इस प्रकार जो है बैक वालों को भी स्कॉलरशिप मिल जाती है। लेकिन अगर उसी क्लास में, एक ही क्लास में दोबारा आप एडमिशन कराते हैं, फेल होके दोबारा एडमिशन कराते हैं, तो आपको वहाँ पर स्कॉलरशिप नहीं दी जाती। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखना है और सभी दोस्तों को आपको बता देना है, शेयर भी कर देना है। और वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में लाइक भी कर दीजिएगा। कमेंट कीजिएगा कि अगला वीडियो किस टॉपिक पर लाया जाए।